Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ dietitianneenaseth. तो Navratri की रेसिपीज़ की सीरीज़ में आज एक मैं और रेसिपी लेकर आ गई हूँ। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। इसे हम बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाने वाले हैं। मैं बनाने वाली हूँ आप सबके लिए sabudana tikki, और इसे अगर आप मॉडरेशन में खाते हैं तो आपके वेट लॉस पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। Navratri एक ऐसा टाइम होता है जब हम कंसंट्रेट करते हैं, मेडिटेशन करते हैं और अपने माइंड को बहुत शांत कर सकते हैं, अपनी बॉडी को डिटॉक्स कर सकते हैं। और ये एक ऐसा टाइम है जब नया अनाज आता है और उसे हम तुरंत ना खाएं, तो इसलिए ये नवरात्रे बनाए जाते हैं। और साथ में ही हमें ये नवरात्रे पेशेंस भी सिखाते हैं, धैर्य रखना आता है जब हम व्रत रखते हैं। तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर किया कीजिए। Navratri की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। तो मैं बनाकर दिखाती हूँ आपको ये टेस्टी हेल्दी sabudana tikki. तो आइए मेरे साथ मेरे किचन में।
sabudana की लो कैलोरी टिक्की कैसे बनाते हैं ये मैं आज आपको बनाकर दिखाऊंगी। तो ये साबूदाने को मैंने दो से तीन घंटे के लिए भिगो दिया था और ये देखिए बहुत अच्छे से ये भीग चुका है। और इसमें डालेंगे हम बॉयल पोटैटो और इसमें मैं ऐड करूंगी दो मीडियम साइज़ के पोटैटोज़। और बॉयल पोटैटोज़ आप आराम से वेट लॉस में खा सकते हैं। बॉयल पोटैटो के काफ़ी रेसिपीज़ हैं चैनल पे, आप उन्हें भी फॉलो कर सकते हैं Navratri में। और ये दो बॉयल पोटैटो मैंने डाल दिए हैं। इसमें पीनट्स डाल रही हूँ रोस्टेड, साथ में ही रोस्टेड एलमंड्स डाल रही हूँ। इन दोनों से आपको बहुत अच्छा प्रोटीन भी मिल जाएगा। और साथ में ही दोनों ही तरीके के सेसमी सीड्स डाल रही हूँ जिससे जो कैल्शियम रिच होते हैं। और साथ में ही भुना जीरा पाउडर डाल दिया है और जीरा के सीड्स भी डाल दिए हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम को आपके बूस्ट करेंगे। और साथ में ही व्रत वाला नमक डाल दिया है। जो भी चीज़ आप ना खाना चाहें वो आप स्किप कर दें। साथ में ही इसमें पेपर पाउडर डाला है और जिंजर और चिली का पेस्ट डाल रही हूँ। ये सब इसे बहुत अच्छे से स्पाइस अप कर देंगे। और साथ में ही कोरिएंडर लीव्स बहुत सारी डाल रही हूँ, फाइबर भी है और साथ में ही आपकी स्किन और आपकी को विटामिन ए भी इससे मिलता है। तो ये जो है मैं अच्छे से एक बहुत टाइट सा एक डो बना दे रही हूँ। तो इस तरीके से हमारा डो बन के तैयार है। और अब मैं हम इससे छोटी-छोटी सी टिक्की बनाएंगे। अच्छा, ये जो टिक्कियाँ बनानी है ना, आप बहुत बड़ी भी मत बनाना और बहुत छोटी भी नहीं बनाना, क्योंकि मीडियम साइज़ की दो टिक्की आप खाएंगे अपने ब्रेकफास्ट में या लंच टाइम पे। एक ही बार आपने साबूदाने की कोई चीज़ खानी है जब आप डाइट पे हैं। तो ये लो कैलोरी टिक्की और बहुत ही मसालेदार टिक्की मैं आपको बनानी बता रही हूँ। इसको आप किसी भी शेप में बना सकते हैं, जैसे कि अब मैं एक ही हार्ट शेप में भी आपको बनाकर दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से sabudana vada, sabudana tikki बहुत सारे नामों से Navratri में इसको हम बुलाते हैं।
तो ये हमारे sabudana tikki बनकर रेडी है। इनको हम रोस्ट करेंगे बहुत ही कम ऑयल में। तो हल्का सा ऑयल यहाँ पे मैं पैन में डाल दे रही हूँ और इसको हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। जब हम इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और ये थोड़ा सा हीट हो जाएगा तब हम इस पे जो हमने टिक्की बनाई है ना वो रख देंगे और उसको लो मीडियम फ्लेम पे दोनों तरफ से रोस्ट कीजिएगा, हाई फ्लेम नहीं कीजिएगा। ऑयल भी कम है और टिक्की जब तक अंदर से पक नहीं जाएगी तब तक आपको टेस्ट नहीं आएगा। और ज़्यादा ऑयल नहीं डालिएगा क्योंकि ये आपकी डाइट के लिए अच्छी नहीं रहेगी तब। तो इसी तरीके से कम ऑयल में इसको लो मीडियम गैस पे आपने रोस्ट करना है। थोड़ी पेशेंस रखिएगा, थोड़ी देर में ये अच्छा सा कलर आ जाएगा। और उसके बाद भी मैं इसको टिश्यू पे निकाल दे रही हूँ, जो थोड़ा बहुत ऑयल रह जाए वो जो है हम टिश्यू में हमारे एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो इसी तरीके से मैं सारी टिक्की बना ले रही हूँ और आराम से आप इसमें से दो खा सकते हैं, थोड़ी छोटी बनाए तो तीन खा सकते हैं ऐसे। और साथ में आप इसके कर्ड ले सकते हैं, ग्रीन चटनी ले सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनती हैं और आपको Navratri की सारी क्रेविंग्स भी सेट कर देंगी।
तो इस टिक्की को हमने बहुत ही कम ऑयल में बनाया है। ये बहुत ही क्रंची है और टेस्टी है और सॉफ्ट भी है। तो इस तरीके से आप बनाकर दो टिक्की आराम से खा सकते हैं अपने ब्रेकफास्ट में, अपने लंच में। ऐसी चीज़ें आप मॉर्निंग और लंच तक ही खाइएगा और Navratri में अवॉइड कीजिएगा बहुत ज़्यादा फ्राइड चीज़ें और बहुत ज़्यादा हैवी चीज़ें, क्योंकि समर है तो आप शेक ले सकते हैं, ड्रिंक्स ले सकते हैं। ऐसी बहुत सी रेसिपी चैनल पे हैं जो फास्टिंग में आप यूज़ कर सकते हैं। और ये जो टिक्की है मैंने साबूदाने और पोटैटो से बनाई है। जो पोटैटो होता है उसमें विटामिन सी होता है और साथ में ही पोटेशियम होता है और ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है। इसकी बॉयल फॉर्म अगर हम यूज़ करते हैं तो हमारी बॉडी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है। साथ में ही साबूदाना जो है आपको इंस्टेंट एनर्जी देता है। इसमें कार्ब्स होते हैं तो इसको आप मॉडरेशन में खाएं तो बहुत अच्छा रहता है। तो ये दोनों ही चीज़ों का कॉम्बिनेशन Navratri में यूज़ किया जाता है, लेकिन इसे आप जब फ्राई करते हैं तो इसकी कैलोरीज बढ़ जाती हैं। तो जिस तरीके से मैंने बताया है उसी तरीके से आप इस टिक्की को बनाएं और यूज़ करें और सबके साथ शेयर करें। फिर से आप सभी को Navratri की हार्दिक शुभकामनाएं। मिलती हूँ जल्दी ही एक नई रेसिपी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। कनेक्टेड रहिएगा मुझसे। कस्टमाइज्ड डाइट प्लान के लिए डिस्क्रिप्शन में सारी इन्फॉर्मेशन है, तो वहाँ से आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं।